Hello guys, guys आज हम बहुत ही इम्पोर्टेंट और इंटरेस्टिंग टॉपिक लेकर आए हैं जिसका नाम है gateway. दोस्तों, gateway के बिना कोई भी ट्रैफिक कम्युनिकेशन इस्टेब्लिश नहीं होता है। तो हम कभी भी नेटवर्क कनेक्ट कर, कनेक्ट कनेक्शन करते हैं या नेटवर्क बनाते हैं तो उसमें gateway का बहुत बड़ा रोल होता है। जैसे आप किसी ऑर्गेनाइजेशन में हैं या किसी रूम में हैं तो एक गेट, एक दरवाज़ा उस घर के लिए बहुत अहम भूमिका निभाता है, क्योंकि वहीं से हमारा इंटरनल और एक्सटर्नल होता है, मतलब आवाजाही होता है। मतलब ये कहने का मतलब मेरा ये है कि वहीं से एंट्री होती है और वहीं से आउट होता है। अगर वो दरवाज़ा बंद हो गया या हम भूल जाएं, सपोज आप बहुत बड़े बिल्डिंग में गए हैं, ठीक है, आपका आंखें बंद करके उस बिल्डिंग में छोड़ दिया जाए और उस बिल्डिंग में बहुत सारे दरवाजे, मतलब बहुत बड़ी बिल्डिंग है और बहुत सारे उसमें मतलब समझ में नहीं आ रहा है आपको कि मतलब बाहर कैसे निकले हम, तो आप जहाँ पे हैं वहाँ पे उसके लिए आपके लिए आउट पॉइंट पॉइंट क्या होगा, एक गेट होगा, gateway, मतलब जहाँ से आप निकल सकते हैं उस रूम से। अब उस रूम से निकलने के बाद फिर आपको पता नहीं लगेगा कि अब आपको कहाँ जाना है, क्योंकि बहुत बड़ी बिल्डिंग है, ठीक है, एक तरह से भूल भुलैया जैसे है। तो वहाँ पे क्या है कि gateway, मान लीजिए कि आप फर्स्ट रूम में खड़े हैं, ठीक है, वहाँ पे gateway, गेट पे एक डायरेक्शन बनी है, मतलब रूट बना है कि आपको एग्जिस्ट कहाँ से करना है, मतलब वो पाथ कौन सा है, आपको वन बाई वन कहाँ पे जाना है, कैसे जाकर आप बाहर निकल सकते हैं। जैसे फर्स्ट गेट पे बना है कि एग्जिस्ट पॉइंट, कि आप यहाँ से लेफ्ट जाइए या राइट जाइए, ठीक है, तो ऐसे करके एक तरह से रूट डिफाइन है, वहाँ पे आपको एक डायरेक्शन दिया जा रहा है। ऐसे ही होता है हमारे नेटवर्क में gateway. तो दोस्तों हम समझते हैं ये डिफरेंट डिफरेंट gateway कैसे क्रिएट होते हैं और डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन में ये मल्टीपल तरीके से होते हैं। जैसे जैसे जितनी बड़ी डिवाइसेस लगी होती हैं, जितनी ज़्यादा डिवाइसेस लगी होती हैं उसमें बहुत बड़ा मतलब कॉम्प्लिकेटेड बन जाता है gateway हमारा। तो उसको अगर हमने कॉन्फ़िगर करना सीख लिया और उसको समझ लिया कि gateway मतलब पर्टिकुलर पाथ बताना, अपने जो सोर्स से डेस्टिनेशन जो क्वेरी क्वेरी जा रही है, जो रिक्वेस्ट जा रही है, अगर उसने आपने अगर पर्टिकुलर सोर्स से जो क्वेरी क्वेरीज हो रही है डेस्टिनेशन तक पहुंचा दिया, और पहुंचेगी कैसे, आपको रूट डिफाइन करना पड़ेगा, प्रॉपर gateway gateway डिफाइन करना पड़ेगा, प्रॉपर रूट डिफाइन करना, तभी जाके आपकी जो क्वेरीज है एक्सटर्नल जा सकती है या एक्सटर्नल से इंटरनल आ सकती है। तो उसी को समझने के लिए चलिए हम कुछ सिनेरियो क्रिएट करते हैं और उसमें समझने की कोशिश करते हैं कि कैसे हम gateway को डिफाइन करते हैं और कैसे अंडरस्टैंड करते हैं।
तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि gateway क्या चीज़ होती है। दोस्तों मैं अभी लैपटॉप पे आ चुका हूँ, तो मैंने एक एनवायरनमेंट क्रिएट किए हैं। नॉर्मली ये छोटे ऑफिसर्स में होता है कि एक इंटरनेट लगा होता है, कोई भी I S P provider हो सकता है, जैसे एम टी एन एल हो सकता है, टाटा हो सकता है या एयरटेल हो सकता है। वो अपनी लाइन देते हैं और मॉडम पे उसे डाइवर्ट कर देते हैं। मॉडम के साथ पा, पास के साथ एक स्विच लगा होता है, स्विच के साथ आपके डिवाइसेस लगी होती है, राइट। एक छोटा सा इन्वायरमेंट होता है, ये नेटवर्क है। और तो इसमें क्या होता है कि मॉडम पे जो आपके इंटरनेट लाइन डाइवर्ट हो रही है, that is called W A N link, उसे वैन लिंक बोलते हैं, ठीक है। तो जो लैन मॉडम या राउटर जो भी नेटवर्क डिवाइसेस होती हैं उस पर दो पोर्ट होते हैं, एक वैन का एक लैन का। तो वैन पोर्ट पे वो कनेक्ट होता है जिस पे इंटरनेट चलता है, इंटरनेट का जो लाइन लगती है उस पर वैन पे लगता है, और लैन पे हमारा local area local area connection लगा होता है जिसके साथ स्विच लगे होते हैं, ठीक है। कभी कभी क्या होता है कि ये स्विच नहीं भी लगे होते हैं तो ये डायरेक्टली मॉडम के साथ, जैसे दो तीन पीसी है तो कनेक्ट करके चला सकते हैं, ठीक है। तो इस केस में हमारा gateway क्या होता है, जैसे अगर हमें इन पीसीस को, लैपटॉप को, प्रिंटर को या पीसीस को अगर एक्सटर्नल जाना है, मतलब इंटरनेट यूज करना है, तो उसके लिए gateway क्या होगा। इंटरनेट यूज करना है या आपका आपस में कम्युनिकेट करना है तो उसके लिए gateway क्या होगा, मतलब उनके पाथ क्या होगा, बाहर जाने का रास्ता क्या होगा। तो बाहर जाने का हमेशा वही रास्ता होता है जहाँ पे कि गेट लगा होता है। गेट पे गेट पे मतलब इंटरनल एक्सटर्नल, मतलब इंटरनल से एक्सटर्नल की तरफ जो ट्रैफिक जाता है या एक्सटर्नल से इंटरनल की तरफ जो ट्रैफिक आता है, वहां पे जो डिवाइस लगी होती है उस उसकी जो I P है उसका gateway होता है, वो हमारे लिए gateway हो जाता है। तो इस केस इस सिनेरियो में हमारे लिए gateway क्या होगा, one nine two dot one sixty eight dot one dot five जो कि मॉडम की I P है वो हमारे लिए क्या बन जाएगी, gateway, राइट दोस्तों। अब हम दूसरा सिनेरियो देखते हैं, इससे अगर बड़ा नेटवर्क है जहां पे कि सौ डेढ़ सौ दो सौ सिस्टम लगे हुए हैं, तो वहां पे हमारा gateway कैसे डिजाइन करेंगे। तो ये हमारा एक इंटरनेट है, इंटरनेट के बाद हमारा मॉडम है, मॉडम के बाद एक राउटर लगाया हुआ है हमारा, ठीक है। राउटर होता है लेयर थ्री डिवाइस पे, जहाँ पे कि राउटिंग डिफाइन होती है। मल्टी मतलब दो से दो से ज़्यादा अगर नेटवर्क है को आपस में कम्युनिकेट कराने के लिए राउटर लगाए जाते हैं। अब देखिए यहाँ पे हमारा जो इंटरनल नेटवर्क है वन नाइन टू की सीरीज का है। अगर हमें एक्सटर्नल जाना है Like one eighty two dot eighty three जो कि इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर ने I P दिया है। अगर यहाँ पे हमें एक्सटर्नल जाना है, याहू यूज करना है, तो क्या करने का पड़ेगा, हमें एक्सटर्नल जाना पड़ेगा, मतलब डिफरेंट नेटवर्क के साथ कम्युनिकेट करना पड़ेगा। तो उस केस में क्या है कि राउटर हमें कम्युनिकेट कराएगा इंटरनल टू एक्सटर्नल और एक्सटर्नल टू इंटरनल। ये दो दो जो नेटवर्क है उसको आपस में कम्युनिकेट कराता है, कम्युनिकेशन के लिए कहते हैं। तो इस केस में हमारे जो हमारा जो gateway बनेगा, हमारा जो gateway बनेगा वो होगा हमारे राउटर की I P. क्यों? क्योंकि हमें कौन रूट डिफाइन कर रहा है, gateway, sorry router, router route define कर रहा है कि हमें अगर हमें बाहर जाना है या बाहर के ट्रैफिक अंदर आनी है तो किसके थ्रू होके जाएगा, राउटर के थ्रू, राइट। तो फर्स्ट जो है हमारा gateway कौन बनेगा, वो राउटर की I P बनेगी। इसलिए हमारा gateway हो गया one nine two dot one sixty eight dot one dot one, जो कि हमारे राउटर की I P है लैन की, जिससे हम कनेक्टेड है। हम किस पोर्ट से कनेक्टेड है, इस पोर्ट से कनेक्टेड है, और इसकी I P क्या है, one nine two dot one sixty eight dot one dot one. तो हमारे लिए जो gateway बनेगा, इंटरनल जितने भी सिस्टम लगे हुए हैं वो हमारे लिए gateway बन जाएगा, हमारे लिए gateway की तरह काम करेगा। तो ऐसे ही हम नेक्स्ट सिनेरियो में देखते हैं कि अगर स्विच में I P switch अगर लेयर थ्री हो, लेयर थ्री स्विच लगा हो, तो वहां पे हमें आ, क्या gateway मिलेगा। अब ये देखिए, यहाँ पे पहले हमारा इंटरनेट हो गया, इंटरनेट के बाद राउटर लगा, राउटर के बाद एक फायरवॉल लगा, और फायरवॉल के बाद एक स्विच है, स्विच के बाद हमारा इंटरनल नेटवर्क है। तो इस सिनेरियो में हमारा gateway क्या बनेगा, क्योंकि फायरवॉल एक लेयर थ्री डिवाइस है जहाँ पे एक रूट डिफाइन होता है, रूट डिफाइन होता है कि हमें इंटरनल टू एक्सटर्नल ट्रैफिक कैसे मतलब कम्युनिकेट करेगा और पाथ क्या होगा। तो हमारे लिए gateway क्या बनेगा, फर्स्ट जो gateway है वो बनेगा फायरवॉल की I P। फायरवॉल की I P यहाँ पे क्या है, one seven two dot one six dot ten dot one. तो हमारा gateway क्या होगा, one seven two dot one six dot ten dot one, ठीक है। क्योंकि हमारे लिए फर्स्ट gateway कौन है, कौन रूट डिफाइन कर रहा है, कौन हमें बता रहा है कि बाहर कैसे जाना है, फायरवॉल बता रहा है। फायरवॉल बता रहा है कि हमें बाहर अगर जाना है तो किस gateway से होकर बाहर निकलना पड़ेगा। यहाँ पे हमारे लिए जो फायरवॉल की I P है, जो लाइन I P है, वो हमारे लिए gateway बन जाएगी, ठीक है। तो ऐसे ही एक और सिनेरियो देखते हैं हम। इस सिनेरियो में हम देखें तो फर्स्ट हमारा इंटरनेट है, इंटरनेट के बाद एक राउटर लगा हुआ है। हालांकि राउटर भी लेयर थ्री डिवाइस हुई, यहाँ भी रूट डिफाइंड है, बट इंटरनल के लिए कौन सा हमारा gateway होगा, वो फर्स्ट जो लेयर थ्री डिवाइस होगी वो हमारे लिए gateway होगी। ठीक है, तो इसके बाद हमारा फायरवॉल लगा है, फायरवॉल के बाद हमारा स्विच लगा है। स्विच है लेयर थ्री डिवाइस, जहाँ पे कि वीलैन कॉन्फ़िगर है, मल्टीपल वीलैन कॉन्फ़िगर है। वीलैन इसलिए कॉन्फ़िगर करते हैं जैसे वर्चुअल लाइन बोलते हैं, मतलब वीलैन के बीच में हम सिक्योरिटी इस्टेब्लिश करते हैं कि पर्टिकुलर जो वीलैन का वीलैन के जो नेटवर्क है वो दूसरे वीलैन के साथ कम्युनिकेट ना करे, या अगर कम्युनिकेट करना है तो कितने, मतलब कि मान लीजिए कि वीलैन टेन में हमारे सर्वर्स हैं, उस सर्वर्स के कितने सर्वर्स को वो एक्सेस करें, कितनों को ना करें, ये सारा हम सिक्योरिटी डिफाइन करते हैं। तो हम किसी अदर वीडियो में ये इसे कवर करेंगे, बट ये यहाँ पे हम जान लेते हैं सिंपल कि वीलैन मतलब वर्चुअल लैन, जहाँ की सिक्योरिटी पर्पज़ के लिए यूज करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे लेयर थ्री डिवाइस लगी हुई है, स्विच लगा हुआ है, जहाँ पे कि वीलैन कॉन्फ़िगर है, V LAN ten, V LAN twenty, V LAN thirty. V LAN ten की आईपी है one seven two dot one six dot ten dot one, V LAN twenty की है ट्वेंटी डॉट वन, थर्टी की है थर्टी डॉट वन। ठीक है, तो यहाँ पे जितने भी डिवाइस लगे हैं आप ये देख पा रहे हैं कि एक लैपटॉप है जो कि टेन की सीरीज का है, सर्वर हमारा ट्वेंटी की सीरीज का है, और जो डेस्कटॉप है हमारा थर्टी की सीरीज का है। तो इनके लिए अलग अलग gateway डिफाइन होंगे, gateway क्रिएट होंगे। कौन कौन से gateway होंगे? फर्स्ट जो टेन की सीरीज का है उसका टेन डॉट वन होगा। क्यों? क्योंकि टेन के वीलैन में है, तो टेन का वीलैन की जो आईपी है वो बन जाएगा हमारा gateway. अगर टेन की आईपी किसी डिवाइस को देते हैं टेन की सीरीज की, तो उसके लिए gateway बन जाएगा टेन डॉट वन। ट्वेंटी देते हैं तो आप, आपको बन जाएगा ट्वेंटी डॉट वन। अगर थर्टी देते हैं तो आपको बन जाएगा थर्टी डॉट वन gateway बन जाएगा। क्यों? क्योंकि हमने अलग अलग यहाँ पे वीलैन क्रिएट करे हैं, वर्चुअल लैन, तो हमारे लिए gateway बन जाएंगे डिफरेंट डिफरेंट नेटवर्क के लिए। तो दोस्तों आपने देखा कि कैसे मतलब कि जैसे जैसे हमारा नेटवर्क में स्विचेस राउटर कंबाइंड होते हैं, मतलब पढ़ते रहते हैं, वैसे हमारा gateway का स्ट्रक्चर चेंज होता रहता है। तो हमें सिंपल ये समझना है कि हमारे लिए फर्स्ट लेयर थ्री डिवाइस कौन सी है, कहाँ पे हमारा रूट डिफाइन है। अगर हम, जैसे कि मैंने पहले ही बताया आपको कि किसी रूम में आपको आंखें बंद करके छोड़ दिया जाए तो आपको पहले क्या देखना है, उस रूम का पहला गेट जहां से कि आप बाहर निकल सकते हैं।
बाहर निकलने के बाद हम देखेंगे कि आगे देखेंगे कि आ, फिर नेक्स्ट हमें कौन सा gateway चूज करना है निकलने के लिए। ठीक, तो पहला जो जो पहला हमारा गेट होगा, gateway होगा, वो जिस रूम में है उसका दरवाज़ा होगा। वैसे ही लोकल जैसे जैसे हमारे नेटवर्क में डिवाइसेस बढ़ते हैं, लेयर थ्री डिवाइसेस या राउटर, स्विचेस, राउटर, फायरवॉल ऐसे लगते हैं, तो हमें फर्स्ट देखना है कि हमारे लिए कौन वो डिवाइस है जो हमें रूट डिफाइन कर रहा है, जहाँ से हम बाहर जा सकते हैं, वो हमारे लिए gateway बनेगा। तो I hope कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी और समझ में आ गया होगा कि gateway हम कैसे आइडेंटिफाई करें और किस टाइप के gateway होते हैं और छोटे नेटवर्क में किस टाइप के gateway होते हैं और बड़े नेटवर्क में कैसे होते हैं। ओवरऑल आप लोगों को मैंने पूरा सिनेरियो बताया with the help of network network diagram. तो I hope लोग I hope कि आप लोगों को कंफर्म हो गया होगा और आप लोग आइडेंटिफाई कर पाएंगे कि हमारे लिए किसी भी नेटवर्क का gateway क्या है और हम कैसे पाथ डिफाइन करें। तो thank you so much for watching. ऐसे ही आप लोग देखते रहिए, सीखते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। फिर नेक्स्ट नेक्स्ट वीडियो के साथ मिलते हैं, नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए।